वेल लॉक अप की होस्ट अगर कंगना रनौत नहीं होती तो कोई और मुनवर ने कंगना रनौत जिन्होंने लॉक अप को होस्ट किया है क्वीन कंगना के बारे में आखर पहली बार क्या कुछ कहा है चली आपको इस वीडियो में बताते हैं आप देख रहे हैं फीफा फूज में हूँ आपकी होस्टन दोस्पिदांगी करने का आपको बता दे कि मुनवर जब इस शो को करने वाले थे इस बात को जब सामने मीडिया के सामने जब लाया गया, और फैंस के सामने जब लाया गया, तब सभी लोगों का ध्यान बस इसी बात पे था, कि आखिर ये शो कैसे होने वाला है, जहां पे मुनवर ने कई बार कंगना के बारे में टिपनिया की है, अपने stand-up के बीच कंगना के ओपर मजाक उड़ाया है, और कंगना बेसिकली उन्हें पसंद भी नहीं करती है, दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं, तो ऐसे समय ये शो बहुत ही जादा आग लगा देने वाला, बहुत ही फाईरी होने वाला है, मुनवर वर्सिस कंगना, इसके लिए लोग ड अब इस सब के बीच, शो का विनर मुनवर में पहली बार अपनी चुपी तोड़ी है, और कंगना रेनौत के बारे में एक बहुत बड़ी बात कही है, चलिए आपको इस वीडियो में बताते है, मुनवर से जब पूछा गया कि आपका experience कैसा था, कंगना रेनौत के साथ काम कि मैंने lock-up किया, मैं बहुत खुश हूँ, कंगना एक बहुत ही professional host है, एक बहुत ही professional person है, और उनके साथ काम करके मैंने बहुत सारी चीजे सीखी है, so I'm glad कि मुझे कंगना के साथ काम करने का मौका मिला, और जब आप ऐसे किसी के साथ काम करते हो, तब आपको realize होता है कि ब People with different opinions can work together, ये मुझे तब समझाया, किसी और का opinion अगर मेरे से different है, तो क्यों मैं एक काम करने की opportunity जो है उसे छोड़ दू, मैं obviously उसे घराब करने वाला हूँ, और यही beauty है हमारी देश इंडिया की, अगर मैं मना कर देता, तो एक अच्छा winner नहीं मिल पाता इस show को, और अगर कंगना रनौत इस show को करने से मना कर देती, तो एक अच्छा host नहीं मिल पाता लॉक अप को, तो I am very glad कि मैंने कंगना जैसे एक बहुती अच्छे person के साथ, professional person के साथ काम किया है, इस तरीके से मुनवर कंगना की बारे में बात करती हूँ नजर आए, अब इसके उपर आपको क्या कुछा कहना, मुनवर और कंगना की जो जर्नी रही थी, starting में एक love-hate relationship था, और end में definitely एक respect और एक professional और you can say in a loving way भी देखने ही मिला है on the finale day, और बीच-बीच में जभी भी मुनवर कुछ अच्छा करते थे, कंगना definitely उन्हें appreciate करती थी, तो कहीं न कहीं उनका love-hate relationship अब love और professional और बहुती जदा cordial हो चुका है, इसके उपर आपको क्या कुछा कहना, comments में ज़रू बताएगा, मिलती हो आपसे थोड़ी देर में अपना ख्याल रखेगा